हेलो विद्यार्थियों, हम इस वीडियो के माध्यम से जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, वह है काव्य बिंब और सपाट बयानी। डॉक्टर नामवर सिंह का यह निबंध उनकी कृति कविता के नए प्रतिमान में अपना विशेष स्थान रखता है। इस निबंध के अंतर्गत उन्होंने जिन विचारों पर अपने विचार व्यक्त किए हैं, उनमें से कुछ विचारों को हमने अपने पिछले वीडियो में जाना है और उसी प्रसंग में हमने जाना था कि कविता के विषय में, कविता की मूर्तिमत्ता के विषय में आम धारणा क्या है और जो आम धारणा थी वह थी कि कविता मूर्त होती है। इस विषय में हमने अभिज्ञान शाकुंतलम को कोट किया था, जो कि नामवर सिंह ने कोट किया है और काव्यशास्त्र के रसवादी विद्वानों की चर्चा भी हमने यहाँ पर की थी। रामचंद्र शुक्ल ने इस प्रसंग में जो विचार व्यक्त किए हैं, वह विचार भी हमने देखे थे और फिर उन्हीं को समझते हुए हमने काव्य बिंब की प्रतिष्ठा के संबंध में डॉक्टर नामवर सिंह ने जो कुछ भी कहा है उसे अभिव्यक्ति दी थी। और इस प्रसंग में हमने छायावाद की चर्चा की थी। छायावाद क्योंकि चित्र भाषा की वकालत करता है और सारे ही छायावादी कवि केवल पंथ ही नहीं, उसे अनिवार्य गुण मानते हैं। पर उसके बाद जब प्रगतिवाद आया था तो प्रगतिवाद में बिंब की प्रवृत्ति कम हुई थी, परंतु उसके बाद जो नई कविता आई, नई कविता ने इस ओर ध्यान दिया और वापस बिंब की प्रवृत्ति की ओर ध्यान दिया जाने लगा। इसी प्रसंग में नामवर सिंह ने हमारा ध्यान आकर्षित करवाया था कि उन्नीस सौ उनसाठ का वर्ष ऐतिहासिक दृष्टि से नई कविता के विकास का चरम बिंदु था। इस बिंदु से एक रास्ता नई कविता की रूढ़ियों की ओर जाता था, जिसमें बिंब आदि विज्ञापित नुस्खों के अंधा अनुकरण की प्रवृत्ति थी, और जो दूसरा रास्ता था वह रास्ता सच्चे सृजन का था, जिसमें बिंबवादी प्रवृत्ति के बंधन की, बंधन को तोड़ना आवश्यक प्रतीत हुआ था। ये बातें हमने अपने पिछले वीडियो में जानी थी। अब हम थोड़ा प्रसंग को आगे बढ़ाते हैं और इस विषय में आगे जो कुछ नामवर सिंह ने कहा है उसके बिंदु के रूप में हम लेते हैं कि जब कोई कवि या लेखक सायास बिंब का प्रयोग करता है तो उसके दुष्परिणाम होते हैं या नहीं। इस बात को उन्होंने यहाँ पर चर्चा में लिया है। उनका विचार था कि कविता में बिंब का प्रयोग बुरा नहीं होता, परंतु उसे हम बहुत अच्छा प्रयोग भी नहीं कह सकते। वे कहते हैं कि प्रयत्न पूर्वक बिंब योजना का दुष्परिणाम भी सामने आता है। वे कहना चाहते हैं कि बिंबों का जो प्रयोग है, यदि वह सहज रूप में हो, तभी कविता को उससे गति और शक्ति प्राप्त होती है, किंतु जब वह बलपूर्वक, प्रयत्नपूर्वक किया जाता है, तब कविता चित्रमात बनकर रह जाती है। उसमें से और बहुत से तत्व जो कविता की जीवनी शक्ति होते हैं, कविता को जीवंत बनाते हैं, रसपूर्ण बनाते हैं, वे सब निकल जाते हैं। जो केदारनाथ सिंह अपनी कविताओं में बिंब की बात करते थे, उनको भी उन्होंने यहाँ पर कोट किया है। और कहा है कि केदारनाथ सिंह वैसे कविता में बिंब के पक्षपाती थे, परंतु उन्होंने इसका बाद में विरोध भी किया है और इसके लिए उन्होंने तीसरे सप्तक में छपी हुई उनकी कविता की पंक्तियों को प्रस्तुत किया है। हम यहाँ उन पंक्तियों को देखते हैं। इस अनागत का करें क्या जो कि अक्सर बिना सोचे, बिना जाने सड़क पर चलते अचानक दिख जाता है। यहाँ पर स्पष्ट ही है कि अनागत जो है वह अर्थात भविष्य अमूर्त है, किंतु कवि की दृष्टि से जब उसे देखा जा रहा है तो उसकी आहट को वह अपने आसपास वातावरण में महसूस करता है। वातावरण के उन मूर्त संदर्भों के द्वारा अमूर्त अनागत को मूर्त करने का यहाँ कविता प्रयास करती प्रतीत होती है। जीवन संदर्भों के कारण जब हम देखते हैं तो अनागत एक निराकार भविष्य के स्थान पर जीवित सत्ता हमें प्रतीत होता है। एक प्रेत छाया के समान वह कभी किताबों में हमें घूमता प्रतीत होता है तो कभी रात की वीरान गलियों को पार करता हुआ प्रतीत होता है। कि कवि कहना चाहता है कि एक और तो इतने सशक्त बिंब प्रस्तुत किए जा सकते हैं, पर हमेशा कविता में बिंब हो ये आवश्यक नहीं है। बिंब की सशक्तता इस बात पर निर्भर करती है कि वह स्वाभाविक हो और यदि वह स्वाभाविक नहीं हो तो वह बिंब को नकारते हुए यहाँ पर प्रतीत होते हैं। वो कहते हैं कि जब प्रयत्न पूर्वक बिंबों का प्रयोग किया जाता है तो किसी भी स्थिति में उसे हम उचित नहीं कह सकते, क्योंकि जो प्रयत्न पूर्वक बिंब प्रस्तुत किए जाते हैं वे किसी भी स्थिति में न तो हमें आकर्षित कर पाते हैं और नई कविता को जीवंत ही रहने देते हैं। जहाँ पर भी प्रयत्न पूर्वक बिंब लाए जाते हैं वहाँ पाठ को, आलोचकों का ध्यान समुचित समुचित कविता पर न होकर केवल कुछ चमकते हुए बिंबों पर ही केंद्रित हो जाता है और यह कविता की एक अच्छी स्थिति नहीं कही जा सकती, क्योंकि इससे कविता को हम कालजयी रूप नहीं प्रदान कर सकते।
नामवर सिंह ने इसी विषय में आगे सफल बिंबों की प्रस्तुति किस तरह कवि ने की है, इस बात को भी सामने रखा है और उन्होंने यहाँ पर तथ्यपूर्वक उदाहरण भी प्रस्तुत किए हैं। उन्होंने बिखरे और बिखरे हुए बिंब प्रस्तुत करने वाली कविताओं को शक्तिहीन, गतिहीन और व्यर्थ की संज्ञा से अभिषिक्त किया है। कथ्य के साथ साथ अच्छे बिंब प्रस्तुत करने वाली कविताओं के उदाहरण स्वरूप उन्होंने जिस कवि को यहाँ प्रस्तुत किया है, वह है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। उनकी दो कविताओं का उल्लेख उन्होंने किया है। एक कविता है वह खिड़की, जिसमें उन्होंने जो बिंब प्रस्तुत किए हम यहाँ पर बिंब देखते हैं, उनकी पंक्तियों को हम देखकर और उसके माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। ज़िंदगी मरा हुआ चूहा नहीं है, जिसे मुख में दबाए बिल्ली की तरह हर शाम गुजर जाए और मुंडेर पर कुछ खून के दाग छोड़ जाए। दूसरा बिंब उन्होंने दिया है, लोकतंत्र को जूते की तरह लाठी में लटकाए भागे जा रहे हैं सभी सीना फुलाए। ये दोनों उदाहरण उन्होंने यहाँ पर प्रस्तुत किए हैं अपने निबंध के अंतर्गत और दोनों बिंबों को अपने आप में उन्होंने पूर्ण बतलाया है। और किसी संदर्भ की अपेक्षा किए बिना ही ये बिंब सफल बन पड़े हैं। उन्होंने ऐसा भी कहा है। यहाँ पर जब हम रेखांकित करते हैं तो रेखांकित बात ये है कि ये दोनों बिंब पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। इसके साथ ही उन्होंने इन कविताओं की चर्चा भी अपने उन, इस निबंध के अंतर्गत की है। उन कविताओं को भी लिया है जो बिखरे हुए बिंबों की एक माला तो तैयार कर देती है और ऐसी जो माला वह तैयार करती है उन कविताओं में बिंब का मूल सूत्र गायब होता है। फिर पाठक उनकी माला कैसे तैयार कर लेता है, इस विषय में भी उन्होंने अपनी बात कही है और वह कहना चाहते हैं कि पाठक यदि उन्हें एक सूत्र में पिरो लेता है तो वह इसलिए पुरा ले, पिरो लेता है कि वह उस संदर्भ से परिचित होता है जिसमें ये कविताएँ लिखी जा रही है। पर उस विषय में उनका मत यहाँ पर बड़ा महत्वपूर्ण है। हम उनके ही शब्दों में बात को समझने का प्रयास करते हैं। उन्होंने लिखा है कि व्यवहारिक दृष्टि से पाठक का यह प्रयास अनुचित नहीं, किंतु सैद्धांतिक दृष्टि से यह प्रवृत्ति निश्चय ही काव्य विरोधी है। यदि किसी कविता का आंतरिक सूत्र ढूँढने के लिए पाठक को उस कविता से बाहर सामयिक परिवेश का सहारा लेना पड़े तो कविता की पराजय है। अर्थात जब कोई कविता हम पढ़ते हैं तो उस कविता के सूत्रों को हमें बाहर से समेटने की सामयिक परिवेश से समझ समेटने की आवश्यकता नहीं पड़ना चाहिए। यदि इस तरह के बिंब वहाँ प्रस्तुत किए गए हैं तो वह कविता की असफलता है, वह कविता को कालजयी कभी नहीं बना सकती, ऐसा नामवर सिंह यहाँ कहना चाहते हैं। उन्होंने अपने निबंध में जो अन्य विचार अभिव्यक्त किए हैं, हम उन्हें अपने अगले वीडियो में समझने का प्रयास करेंगे। आप इस वीडियो को अपने सहपाठी मित्रों को शेयर करें, लाइक करें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी बजा दें तो हमारे अगले वीडियो आप तक स्वतः ही पहुंचते रहेंगे।